Hello welcome guys, मैं हूं यशस्वी सिंह, आप देख रहे हैं singh tech. तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है हर वीडियो की तरह, क्योंकि आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं कैलकुलेटर, वो भी प्रोग्रामिंग करके, यानी प्रोग्राम से आप कैलकुलेटर बनाएंगे और वो पूरा आपका काम करेगा। मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन, ये सारे एल्गोरिदम ये फॉलो करेगा। तो ठीक है, इस प्रोग्राम को बनाने के लिए हम यहाँ पे जो software यूज़ कर रहे हैं, प्रोग्राम को software बोलें या कंपाइलर बोलें, जो कंपाइलर यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं उसका नाम है कोड ब्लॉक्स। तो चलिए इस कंपाइलर को हम खोल लेते हैं। जब तक कंपाइलर खोल रहा है तब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से आज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम टैक्स से रिलेटेड मैं वीडियोस लाता रहता हूँ और साथ ही साथ ये software से भी काफ़ी सारे software और टेक्निकल हैक्स की भी बहुत सारी वीडियोस लाता रहता हूँ। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग चालू करते हैं। तो यहाँ से अगर हमें बनाना है कोई भी एक प्रोग्राम, तो हम पहले कहाँ जाएंगे, फाइल में जाएंगे, फाइल में, ठीक। उसके बाद हम चलेंगे न्यू पे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे फाइल पे क्लिक कर देंगे, ठीक। अब उसके बाद अब हमें C C++ source पे क्लिक करना है, ये कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद हम कौन c language C use कर रहे हैं या C++ use कर रहे हैं। अभी हाल फिलहाल में मैं c language से आपको बता रहा हूँ कि कैलकुलेटर कैसे बना सकते हैं। तो ये नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए, ठीक। उसके बाद यहाँ पे कोई नाम लिख दे दीजिए, फाइल का नाम, तो नाम दे देते हैं हम लोग कैलकुलेटर बाय सी, ठीक है। ये नेम दे दिया मैंने। इसके बाद क्या करेंगे, इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे कहाँ पे इस फाइल को बनाना है, तो इसको डेस्कटॉप पे ही बना देते हैं, ठीक है। सेव कर देते हैं डेस्कटॉप पे, ठीक है। ये डेस्कटॉप पे फाइल सेव हो जाएगी। उसके बाद फिनिश कर देना है, फिनिश कर दिया। अब यहाँ पे जो है हमारा इस एरिया में प्रोग्राम लिखना होता है, ठीक है। ये एरिया पूरा प्रोग्राम के लिखने के लिए बना होता है, ठीक है। तो अब पहले बात कर लेते हैं हम कि एक c language का एक प्रोग्राम का एक बेसिक मतलब फॉर्मेट क्या होता है, किस तरह से लिखा जाता है। तो पहले एक हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम लिख के बताता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको एक कैलकुलेटर बना के दिखा दूंगा, ठीक है। तो पहले एक हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम लिख लेते हैं। तो पहले क्या एक हेडर फाइल इंक्लूड करनी होती है, ठीक है। तो हैश इंक्लूड, एक हेडर फाइल हम लोग इंक्लूड कर देंगे, ठीक है। हेडर फाइल क्यों इंक्लूड करते हैं, क्योंकि हेडर फाइल में वो सारी चीज़ें प्री डिफाइंड सारे फंक्शंस ऑलरेडी मौजूद होते हैं, तो सारे वो फंक्शंस को हम लोगों को बार बार डिफाइन नहीं करना पड़ता है और प्रोग्राम हमारा लंबा नहीं होता, इसलिए हम प्री डिफाइंड फंक्शंस को इंक्लूड करते हैं और वो हमारी studio.h नाम की हेडर फाइल के अंदर सारे वो प्री डिफाइंड फंक्शंस इंक्लूड होते हैं। और उसके बाद हम #include conio.h करते हैं। इसमें भी बहुत सारे जैसे get ch और क्लियर स्क्रीन जैसे फंक्शंस को इंक्लूड करने के लिए हम लोग conio.h का यूज़ करते हैं। तो conio.h को भी हम इंक्लूड कर लेंगे अपने हेडर फाइल के अंदर ये, ठीक। उसके बाद हम एक कोई भी अगर फंक्शन लिखा जाता है, अगर प्रोग्राम लिखा जाता है अगर c language का, तो उसमें एक जो सेटअप होता है उसके बाद मेन फंक्शन बनाया जाता है। तो एक मेन फंक्शन बना दे रहा हूँ मैं, मेन फंक्शन, ये देखिए मैंने मेन फंक्शन बना दिया। उसके बाद मेन फंक्शन बनाने के बाद एक फिर कर्ली ब्रेसेस आता है। कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम सारे फंक्शन की बॉडी लिखते हैं, ठीक है, फंक्शन की बॉडी लिखते हैं। तो ये फंक्शन की बॉडी हम लोग चलिए लिख देते हैं। तो इसको पहले प्रिंट हमें करवाना है, तो यहाँ पे प्रिंट कराने के लिए हम क्या करते हैं, प्रिंट एफ नाम का फंक्शन यूज़ करते हैं और साथ में ये कर्ली ब्रेसेस भी यूज़ करते हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें अंदर जो हमें प्रिंट कराना है वो लिख सकते हैं। तो इसको लिख सकते हैं, ये देखिए हेलो वर्ल्ड, ठीक है, हेलो वर्ल्ड हमने लिख दिया। उसके बाद यहाँ पे ये बाहर आके ब्रैकेट मतलब टर्मिनेटर लगाना होगा। टर्मिनेटर लगाने के लिए ये मैंने कर दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे स्क्रीन को होल्ड करने के लिए गेट ch लगाना है, ये सब तो फॉर्मेलिटी है गेट ch की, तो ये मैंने कर दिया, ठीक है। उसके बाद प्रोग्राम को रन करते हैं, देखते हैं कि रन करता है या नहीं, कोई गलती होगा तो नहीं रन करेगा। यानी हमारा प्रोग्राम कंपाइल हो गया। देखिए हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो गया, यानी कि हमारा प्रोग्राम पूरी तरह से सही है, ठीक, प्रोग्राम में कोई भी दिक्कत नहीं है। तो चलिए अब हम आपको इससे अंदाजा हो गया होगा कि c language का एक प्रोग्राम कैसे बनता है। तो अब हम आपको कैलकुलेटर बना के दिखाते हैं, ठीक है। इसी में हम लोग कैलकुलेटर बना देंगे, ठीक है, इसी प्रोग्राम को एडिट करके, ठीक। अब इस प्रिंट करने के लिए हमने प्रिंट एफ यूज़ किया था, ठीक है। अगर हमें कोई चीज़ स्कैन करनी है, यानी कि उसको किसी चीज़ की वैल्यू को हमें एंटर करवाना हो, तो उसके लिए क्या करते हैं, हम स्कैन एफ करते हैं, scan SCANF, scan F, ठीक है। ये इसके आगे मतलब ब्रैकेट लगे हुए हैं, पैरेंथेसिस ब्रैकेट जिस भी वर्ड के आगे लगा होता है वो एक फंक्शन हो जाता है, ठीक है।
तो चलिए ठीक है, अब हमें बनाना है कैलकुलेटर। तो अपने मुद्दे पे आते हैं हम लोग, calculator c language में कैसे यूज़ करें। ठीक है, एक c language बनाने, c language में कोई भी अगर प्रोग्राम बनाना है तो उसके बाद एक मेन फंक्शन बनाना होता है, उसके बाद कर्ली ब्रेसेस लिखना होता था। ठीक है, कर्ली ब्रेसेस में अब हम किस तरह के डेटा टाइप अपने फंक्शन में लेंगे, उस तरह के डेटा टाइप्स को पहले हमें बताना होगा। बताने के लिए से मैं एक फ्लोट डेटा टाइप लेने वाला हूँ, फ्लोट। ठीक है, नंबर 1, एक नंबर 1 नाम का एक वेरिएबल ले रहा हूँ। तो यहाँ पे जो वेरिएबल नंबर 1 होगा वो हमारा फ्लोट टाइप का होगा, तो इसलिए मैंने फ्लोट नंबर 1 लिख लिया है, डिफाइन कर दिया। उसके बाद ये टर्मिनेटर मैंने यहाँ पे लगा दिया है, टर्मिनेटर आप देख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद फ्लोट दूसरा नंबर भी हम लोग फ्लोट टाइप का ही ले रहे हैं। ठीक है, ठीक, फ्लोट, उसके बाद नंबर 2 लिख दिया। उसके बाद फिर से टर्मिनेटर लगा दिया, क्योंकि हर स्टेटमेंट को टर्मिनेट करना ज़रूरी होता है, नहीं तो कंपाइलर को नहीं पता चलेगा कि कौन सा स्टेटमेंट क्या है और क्या क्या फंक्शंस उसको ऑपरेट करने हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पे भी टर्मिनेटर लगा दिया। उसके बाद फिर एंटर मार दीजिए आप। फिर उसके बाद हम यहाँ पे एक, क्योंकि दो नंबर हैं तो उन दो नंबर के बीच में अगर कैलकुलेटर बना रहे हैं, बेसिक सा एक कैलकुलेटर बना रहे हैं, तो उनके बीच में एक ऑपरेशन भी तो होना चाहिए। तो ऑपरेशन कौन कौन से होंगे, तो एक ऑपरेशन किस टाइप का होगा, तो कैरेक्टर टाइप का होगा, तो कैर लिख लेते हैं। ठीक है, कैर ओपी लिख लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे भी हम लोग टर्मिनेटर लगाना ही होगा, हर स्टेटमेंट के बाद आपको टर्मिनेटर की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद फ्लोट, जो रिजल्ट होगा हमारा फ्लोट टाइप का होगा, तो उसको बाद फ्लोट भी लिख देते हैं, रिजल्ट जो होगा हमारा फ्लोट होगा। ठीक, उसके बाद फिर से यहाँ पे टर्मिनेटर लगाना होगा। उसके बाद प्रिंट एफ का हमें यूज करना होगा। ठीक, प्रिंट एफ एक क्या है, प्री डिफाइंड फंक्शन है, तो इसमें कर्ली ब्रेसेस लगेगा, सॉरी पैरेंथेसिस लगेगा। उसके बाद प्रिंट एफ में अगर जो चीज़ हमें प्रिंट करानी है उसको डबल कोट्स में हमें लिखना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं एंटर the first number. ठीक है, first number, enter the first number. उसके बाद यहाँ पे थोड़ा ये लिख देते हैं सेपरेट करने के लिए साइन। ठीक, उसके बाद यहाँ पे फिर से एक टर्मिनेटर की जरूरत पड़ेगी, प्रिंट एफ हो गया। ठीक है, अब स्कैन एफ, अब हमें वैल्यूज को, ये प्रिंट एफ हमने लिखा कि एंटर the first number, ये सामने वाले को दिखेगा ताकि सामने वाला फिर बता सके कि फर्स्ट नंबर डालो। फिर उसके बाद फिर अब हमें इनपुट कराने के लिए भी कोई चीज़ चाहिए होगा। इनपुट कराने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया था स्कैन एफ की ज़रूरत पड़ती है, तो हम यहाँ पे स्कैन एफ लिखेंगे। ठीक है, स्कैन एफ हमने लिख दिया। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे फिर से ये भी एक प्रीडिफाइंड फंक्शन है, तो यहाँ पे पैरेंथेसिस ब्रैकेट लगेगा। ठीक, उसके बाद हम लोग को हमने जो डेटा टाइप्स नंबर 1 और नंबर 2 लिए थे वो फ्लोट टाइप के थे। तो यहाँ पे c language में देखिएगा कि आप नंबर्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है अगर स्कैन करना है नंबर्स को, ठीक है। तो इसके लिए आपको %f लिखना हो, क्या %f, क्योंकि फ्लोट टाइप का हमने वेरिएबल लिया था। कॉमा क्या चीज है, एड्रेस, एड्रेस ऑफ नंबर 1, ठीक है, ये एड्रेस ऑफ नंबर 1 ये ऐसा लिखा जाएगा, ठीक है, नंबर 1। इसको यहाँ से सेपरेट हमने किससे किया है, देख सकते हैं कॉमा से हमने सेपरेट किया हुआ है, ठीक है। नंबर 1, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेसिंग दे देते हैं तो थोड़ा ठीक दिखेगा, नंबर 1, ठीक है। यहाँ पे टर्मिनेटर लगा दिया हमने, उसके बाद फिर न्यू लाइन में आ गए, उसके बाद फिर से प्रिंट एफ, एक नंबर एंटर करवा दिया, दूसरा भी नंबर एंटर करवाना होगा तभी तो ऑपरेशन करवाएंगे हम। तो ये प्रिंट एफ की स्पेलिंग यहाँ गलत हो गई है, प्रिंट एफ फिर ये, ठीक। उसके बाद प्रिंट एफ करना है, फिर से बोलना होगा हमें। ये मतलब ये जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, एक मतलब बेसिक, जैसे हम लोग बोलते हैं ना, जैसे किसी को अगर किसी को हमें बोलना है कि दो ऑपरेशन परफॉर्म करो, तो पहले बंदा पूछेगा ना कि आपका नंबर 1 क्या है, नंबर 2 क्या है, फिर उसके बाद आपको कौन सा ऑपरेशन करवाना है। तो यही चीज़ें सिर्फ हमने एक भाषा में लिख दी है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिख दी है, c language में लिख दी है। यही चीज़ आपको सिर्फ यहाँ पे करना है और कोई भी चीज़ यहाँ पे एक्स्ट्रा नहीं है, ठीक है। ये चीज़ें आपको भारी भरकम अभी लग रही हैं, लेकिन ये प्रैक्टिस की चीज़ें हैं। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए भी ये नॉर्मल हो जाएगा, जैसे कि मेरे लिए भी अभी ये नॉर्मल हो चुका है, ठीक है। प्रिंट एफ हमने लिख लिया, उसके बाद उसको हमने डबल कोट्स में डाल दिया। क्यों? क्योंकि उस चीज़ को हमें स्क्रीन पे, कंसोल स्क्रीन पे हमें आउटपुट करवाना है, ठीक, प्रिंट एफ, ठीक। तो यहाँ पे प्रिंट एफ के अंदर क्या लिखेंगे, enter the second number, second number, उसके बाद ये लगा दिया, फिर इसके बाद टर्मिनेटर की ज़रूरत होती है स्टेटमेंट को एंड करने के लिए, ठीक है। तो ये टर्मिनेटर लगा दिया, उसके बाद फिर से एंटर कर दिया। अब उसके बाद क्या, सेकंड नंबर भी, हमें सेकंड नंबर भी तो स्कैन करना होगा, ठीक है, सेकंड नंबर भी स्कैन करना होगा। लेकिन यहाँ पे पहले दो नंबर के बीच में ऑपरेशन करना होता है ना, दो नंबर के बीच में पहले ऑपरेशन चाहिए होता है, तो यहाँ पे सेकंड नंबर ना लिख के पहले ऑपरेशन लिख देते हैं। पहले बीच में ऑपरेशन आता है ना, नंबर तो पहले एक नंबर आएगा, उसके बीच में ऑपरेशन आएगा, जैसे a plus B तो ऑपरेशन आएगा ना, तो यहाँ पे ऑपरेशन लिख देते हैं, एंटर the operation, ठीक है, ऑपरेशन, ठीक है, एंटर the operation. उसके बाद ऑपरेशन को स्कैन कर लेते हैं हम लोग, ठीक, स्कैन एफ, स्कैन एफ, उसके बाद ऑपरेशन का डेटा टाइप, ऑपरेशन जो है हमारा किस तरह का है, कैरेक्टर टाइप का, तो कैरेक्टर को हम यहाँ पे %c से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको भी डबल कोट्स में लिखना है। यहाँ पे जो %f आपने लिखा हुआ है इसको भी डबल कोट्स में लिखना, नहीं तो एरर आ जाएगा, ठीक है। ये एक तरह से सिंटैक्स ही होता है इसका, तो इस सिंटैक्स में आपको लिखना होगा, प्रैक्टिस करेंगे हैबिट आ जाएगी आपकी लिखने की, तो ठीक है, स्कैन एफ। तो इसी तरह से इसी सिंटैक्स में हमें %c लिखना है, ठीक है, %c, %c हमने लिख दिया, ठीक। उसके बाद %c लिखने के बाद कॉमा से सेपरेट करना होगा इसको, कॉमा से हमने सेपरेट किया। उसके बाद एड्रेस ऑफ ऑपरेशन, यानी ये एड्रेस ऑफ, इसको दो तरह से नाम से जानते हैं, एड्रेस ऑफ भी पढ़ते हैं, एम परसेंट सिंबल पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे हम एड्रेस से नहीं रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसको, एम परसेंट सिंबल, अगर गलती हो गई यहाँ पे बोलने में मुझसे, इसको एम परसेंट सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। एड्रेस ऑफ के अलग टर्म, मतलब टर्म अलग हो जाता है, इसकी मतलब ज़रूरत अलग अलग जगह पे हो जाती है। एड्रेस ऑफ यहाँ पे हम नहीं टर्म यूज़ करेंगे, यहाँ पे हम एम परसेंट सिंबल सिर्फ यूज़ करेंगे, सिंबल होता है सिंटैक्स लिखने के लिए, ठीक है। यहाँ पे अब क्या करेंगे, कॉमा से सेपरेट करने के बाद एम परसेंट सिंबल ओपी, यहाँ पे ओपी लिख दिया, ठीक है हमने, ऑपरेशन। उसके बाद इसको भी टर्मिनेट करना ज़रूरी है, ठीक। उसके बाद फिर हमें क्या करना है, प्रिंट एफ, फिर उसके बाद क्या प्रिंट एफ में क्या करना है, अब एंटर the second number, ठीक है, enter the second number, second number भी एंटर करवा दिया हमने, ठीक है। उसके बाद इसको भी टर्मिनेट कर दिया। अब सेकेंड नंबर को, ये सेकेंड नंबर को हमें एंटर भी स्कैन भी करना होगा, तो स्कैन एफ, उसके बाद पैरेंथेसिस, उसके बाद फिर से डबल कोट्स, फिर सॉरी यहाँ पे डबल कोट्स नहीं आएगा क्योंकि स्कैन करवाना है ना नंबर को, नंबर की वैल्यू को, तो हाँ, तो पहले परसेंट एफ आएगा, हाँ, डबल कोट्स %f, %f, क्योंकि हमारा जो डेटा टाइप है वो फ्लोट टाइप का है, तो %f separate करने के लिए इसको क्या चाहिए होगा, कॉमा, ठीक है। उसके बाद एम परसेंट सिंबल ये रहा, उसके बाद नंबर टू ये हमने एंटर कर दिया। उसके बाद इसको फिर से टर्मिनेट करना होगा, ठीक है। ये हो गया नंबर 2। उसके बाद अब क्या करेंगे, उसके बाद अब हम लगाएंगे स्विच। स्विच क्यों लगाएंगे, स्विच क्यों लगाएंगे उसकी ज़रूरत समझना होगा, क्योंकि आपको नहीं मालूम, आपको मालूम है कि ये ऑपरेशन करवाना है, लेकिन कंपाइलर को नहीं मालूम है कि किस कंडीशन में कौन सा कौन से ऑपरेटर के लिए कौन सा मतलब स्टेटमेंट उसको लागू करना है, यानी कौन से ऑपरेटर पे वो कौन सा स्टेटमेंट फिट करेगा उसको नहीं मालूम है, उसको बताना होगा। उसे ये बताना होगा कि अगर मैं प्लस साइन ऐड कर रहा हूं तो आप उस स्टेटमेंट पे स्विच करें, उस स्टेटमेंट पे जाएं जिसमें कि ए और दो नंबर्स की यानी नंबर 1 और नंबर 2 को जोड़ दिया जाए। यानी अगर मैं प्लस लिखूं तो आप उस स्टेटमेंट पे जाइए जहां नंबर 1 और नंबर 2 के बीच में जो ऑपरेशन परफॉर्म हुआ है वो प्लस है। तो आपको कंपाइलर को ये चीज बताने के लिए आपको ये स्विच यानी स्विच ऑपरेशन, कौन सा ऑपरेशन पे स्विच करना है ये आपको बताना होगा और ये लिखना होगा। ठीक है, तो यहाँ लिख देते हैं हम स्विच ओपी, ठीक है, ऑपरेशन। यानी ये आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं जैसे आपके घर में एक स्विच बोर्ड है, ठीक है, आपको लाइट जलाना है, पंखा जलाना है और या कोई और डिवाइस चलाना है, टीवी चलाना है, तो हर डिवाइस के लिए एक स्विच है। कौन सी डिवाइस आप दबाएंगे, कौन सा आप स्विच दबाएंगे कि वो डिवाइस चलेगा, इसके लिए आपने स्विच का यूज़ किया है। इसी तरह से यहाँ पे भी स्विच हम यूज़ कर रहे हैं, इसको हम कोरिलेट करके ऐसे देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हम ब्रैकेट लगाएंगे, ब्रैकेट के अंदर सारे केसेस लिखेंगे। केस, यहाँ पे पहला केस कौन सा होगा, एडिशन का ले लेते हैं, इसको ब्रैकेट्स के अंदर देखेंगे। ठीक है, एक केस जब प्लस साइन है, प्लस, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे केस के बाद यहाँ पे हम लोग ये सिंबल यूज करेंगे। उसके बाद अब रिजल्ट क्या होना चाहिए इस केस का, रिजल्ट ये होना चाहिए equals to number 1 plus number 2 होना चाहिए। ठीक, इसके बाद यहाँ पे इसको टर्मिनेट कर देंगे। उसके बाद प्रिंट एफ, अगर ये चीज आती है तो क्या हमें प्रिंट करना है, ये चीज हमें लिखना होगा प्रिंट एफ ये, ठीक है, प्रिंट एफ %f। अब परसेंट क्योंकि हमारा जो डेटा टाइप है वो फ्लोट टाइप का है, %f, उसके बाद कॉमा रिजल्ट हमें लिखना होगा। ठीक, रिजल्ट, उसके बाद इसको सेपरेट रिजल्ट हो गया, उसके टर्मिनेट करना होगा, टर्मिनेट करने के लिए टर्मिनेटर लगाना होगा। उसके बाद यहाँ पे ब्रेक, हर स्टेटमेंट के बाद हमें ब्रेक लगाना होगा स्टेटमेंट्स को, अलग अलग स्टेटमेंट्स को सेपरेट करने के लिए। ठीक, यहाँ ब्रेक लगा के हमें टर्मिनेट करना होगा, फिर एंटर मारना होगा। ठीक, उसके बाद केस सेकंड जो यूज़ कर रहे हैं हम माइनस वाला यूज़ कर रहे हैं, फिर से उसको सेपरेट कर मतलब सिंबल डबल कोट्स के अंदर लिख लेंगे ये करके।
उसके बाद ये, ठीक, ये सेकंड केस हो गया हमारा। उसके बाद ठीक, उसके बाद इस सेकंड केस का भी रिजल्ट लिख देते हैं। रिजल्ट क्या होगा, रिजल्ट होगा हमारा number 1 minus number of 2, number of 2, ठीक, नंबर 1 माइनस नंबर 2, इसको टर्मिनेट कर दिया। उसके बाद print f, print f, print f के बाद क्या करना होगा हमें, ये पैरेंथेसिस %f %f, उसके बाद कॉमा रिजल्ट, कॉमा रिजल्ट, ठीक है, रिजल्ट हमने लिख दिया। उसके बाद इसको स्टेटमेंट को टर्मिनेट करना होगा, टर्मिनेट कर दिया। उसके बाद ब्रेक यहाँ पे लगाना होगा, तो ब्रेक लगा देते हैं स्टेटमेंट्स को अलग करने के लिए। फिर केस थर्ड जो है हमारा यहाँ पे क्या होगा, ये होगा हमारा मल्टीप्लिकेशन का ले लेते हैं, मल्टीप्लिकेशन का, तो मल्टीप्लिकेशन का सिंबल जो होता है ये होता है, ठीक है। तो अभी तो पहले यहाँ पे केस क्या लिखेंगे, मल्टीप्लिकेशन, तो ये लिख दिया। उसके बाद ये सिंबल लगा के इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट लाइन में आ गए हम, ठीक। तो उसके बाद अब क्या करना है, इसका मल्टीप्लिकेशन का भी रिजल्ट लिखना होगा, सबका रिजल्ट लिखना है हमें। तो रिजल्ट RESULT result, ठीक, रिजल्ट क्या होगा, नंबर 1 मल्टीप्लाई बाय नंबर 2, ठीक है, नंबर 1 और नंबर 2 का प्रोडक्ट होगा जो रिजल्ट होगा। टर्मिनेट, फिर एंटर, और उसके बाद फिर print f, print f, print f में क्या प्रिंट कराना है, %f %f, और इसको किसमें डबल कोट्स में लिखना है, %f पूरा डबल कोट्स में रहेगा, सिर्फ एक वर्ड नहीं, ठीक है। तो ये %f, ठीक है, इसको डबल कोट्स में लिख दिया। उसके बाद इसको कॉमा से सेपरेट करके उसके बाद फिर क्या करना होगा, रिजल्ट लिखना होगा। फिर से इसका भी रिजल्ट, क्योंकि हमें आउटपुट देना होगा, तो रिजल्ट, उसके बाद इसको टर्मिनेट करना है, ये टर्मिनेट कर दिया। उसके बाद क्या करना है, ब्रेक लगाना है। फिर ये हमारा लास्ट केस हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर देंगे इसके बाद, ठीक है। ये लास्ट केस पे आ जाते हैं, केस 4। बेसिक सा कैलकुलेटर बना रहे हैं यहाँ पे, ज़्यादा हाई फाई वाला नहीं है, सिर्फ 4 ऑपरेशंस जो कि परफॉर्म कर सकता है वो कैलकुलेटर, उस टाइप का बना रहे हैं हम यहाँ पे। फिर लास्ट केस जो है वो है डिवीजन के लिए, तो डिवीजन के लिए कौन सा सिंबल ये यूज़ करेंगे, ठीक है हम। इसके बाद फिर यहाँ पे इसका भी रिजल्ट लिख देंगे, रिजल्ट इक्वल्स टू नंबर 1, ठीक, नंबर 1 बाय नंबर 2, ठीक, नंबर 1 बाय नंबर 2। उसके बाद ये इसमें भी टर्मिनेटर लगा दिया। उसके बाद क्या करेंगे, इसका फिर इसका भी प्रिंट एफ यहाँ पे करेंगे, प्रिंट एफ के बाद यहाँ पे क्या लिखेंगे, %f, क्योंकि ये भी %f float type का हमारा कैरेक्टर है, %f, इसको भी हम उसमें डबल कोट्स में लिखेंगे, तो ये डबल कोट्स में इसको भी लिख दिया, %f comma यहाँ पे रिजल्ट, ठीक है, रिजल्ट लिख दिया। उसके बाद इसको टर्मिनेट कर दिया, उसके बाद इसको भी ब्रेक कर दिया, ब्रेक, ठीक, ब्रेक करके यहाँ पे हमने इसको टर्मिनेट कर दिया, ठीक। उसके बाद एक और केस बनेगा, वो केस क्या बनेगा, वो डिफ़ॉल्ट केस बनेगा, यानी कि जब हमने कोई सा भी ऑपरेशन नहीं डाला हो या कोई गलत ऑपरेटर डाल दिया हो जो इन केसेस में नहीं हो, तो वो क्या हो जाएगा, हमारा डिफ़ॉल्ट केस हो जाएगा, और उसमें ये हमें प्रिंट कराना होगा कि ऑपरेटर वैलिड नहीं है। तो एक डिफ़ॉल्ट केस भी हमने यहाँ पे डाल देते हैं, डिफ़ॉल्ट के बाद यहाँ पे ये, ठीक, उसके बाद प्रिंट एफ लिख देंगे, प्रिंट एफ, स्पेस नहीं देना है, ये प्रिंट एफ कंटिन्यूड में, फिर ये, फिर इसके अंदर लिख देंगे हम the operator is not valid, ठीक है, ऑपरेटर वैलिड नहीं है इन सभी केसेस के अलावा, ठीक है, यानी इन ऑपरेटर्स के अलावा हम कोई और ऑपरेटर यूज नहीं कर सकते, अगर करते हैं तो हमारा ऑपरेशन जो है वो वैलिड नहीं होगा, ठीक। इसके बाद क्या करना है, क्योंकि हमने यहाँ पे देख सकते हैं आप कि एक कर्ली ब्रेसेस यूज़ किया है, तो इसको भी तो हमें टर्मिनेट करना होगा, तो यानी एक कर्ली ब्रेस यहाँ पे और लगाना होगा, ये लगा दिया। तो चलिए हम प्रोग्राम को कंपाइल करके देखते हैं कि हमारा प्रोग्राम कंपाइल हुआ है कि नहीं हुआ। कंपाइल करने के लिए यहाँ से हम लोग कंपाइल कर सकते हैं बिल्ड एंड रन। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारे प्रोग्राम में कहीं कुछ गड़बड़ी है, देखते हैं क्या गड़बड़ी है। ठीक, यहाँ से हम देख सकते हैं कि गड़बड़ी क्या है। ठीक है, रिजल्ट की देखिए यहाँ पे स्पेलिंग कहीं गलती हो गई है, कहाँ पे गलती हुई है, RESU 22 line में, 22 लाइन में देखिए रिजल्ट की स्पेलिंग गलत है। ये रिजल्ट, छोटी छोटी चीज़ों से भी ये गलतियाँ हो जाती हैं। ठीक, और उसके बाद 17th line में गलती है, 17th line में गलती है, टू एन इंटीजर सी, ठीक है। तो इसमें 17th line में देखिए क्या गलती हो सकती है। टर्मिनेटर लगाया हमने, केस हमने ये किया है, ठीक। ये मेरे ख्याल से इसमें क्या गलती हो सकती है, हाँ गलतियां कहाँ पे हुई हैं अब मैं बताता हूँ। यहाँ पे डबल कोट्स नहीं लिखना है हमें, डबल कोट्स ये जो ऑपरेटर्स हैं इसमें डबल कोट्स नहीं लिखना है, बनाना है, ठीक है। इन ऑपरेटर्स को कैसे डिनोट करना है, सिंगल कोट्स के बीच में, ठीक है। ये सिंगल कोट्स के बीच में सारे ऑपरेटर्स को सिंगल कोट्स के बीच में हमें रिप्रेजेंट करना है, ठीक। सभी ऑपरेटर्स को, यहाँ गलतियाँ ये हो गई हैं। तो इस तरह से आपको कोई भी प्रोग्राम हो उसमें गलतियाँ भी पहचानना आना चाहिए। तो इससे क्या होगा कि आपको पता चलेगा कि आपकी इससे प्रोग्रामिंग स्किल बढ़ेगी। यही तो होता है, काफ़ी सारे आप बड़े बड़े एग्जाम में भी देखेंगे तो उसमें बताया जाता है कि मतलब कि गलतियां पहचानो प्रोग्राम में, ठीक है। अब यहाँ पे भी देखिए कहीं तो गलती है, RESULT, देखिए रिजल्ट की स्पेलिंग गलत है। तो ये छोटी छोटी चीज़ों से आपका प्रोग्राम हो जाता है गलत, ठीक है। रिजल्ट, अब देखिए एक टी मैंने एक्स्ट्रा लगा दिया है, ठीक। अब ये ब्रैक, एक चीज़ ये एक्स्ट्रा लगी हुई था, मतलब छोटी छोटी चीज़ों से आपका प्रोग्राम नहीं चल सकता। अब देखिए प्रोग्राम में कोई गलती नहीं है, प्रोग्राम चल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे एक जो नोटिस करने वाली बात ये है कि यहाँ पे जो हमने ये %c लिखा तो इसके बीच में एक स्पेसिंग देनी है। ये जो %f हमने लिखा है इन सब के बीच में एक स्पेसिंग देनी है, ठीक है, लिखने से पहले, नहीं तो आपके सिंटैक्स में थोड़ी एरर आ सकती है, ठीक है। तो देख सकते हैं मैंने अभी स्पेसिंग दे दी है इसमें, ठीक है। सब में %f जो लिखा है, %c लिखा है, इसमें आप स्पेसिंग देनी है एक बार की, ठीक है। ये देखिए मैंने यहाँ पे स्पेस दे दिया, यहाँ से देखिए स्पेस दिया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद अब प्रोग्राम को हम रन करते हैं, ठीक। यहाँ पे हमने प्रोग्राम को रन किया, तो एंटर the first number 6 डाल दिया हमने, मान लीजिए ये। उसके बाद बोला है कि एंटर the operation, मान लीजिए हमने प्लस डाल दिया, प्लस, उसके बाद एंटर मार दिया, सेकंड नंबर डाले हमने 3, एंटर किया, तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट हमारा जो है 9 आ चुका है, ठीक है। उसके बाद फिर से इस प्रोग्राम को रन, उसके बाद फिर से हम लोग प्रोग्राम को रन करते हैं यहाँ पे जाके। उसके बाद मान लीजिए हमने एंटर फर्स्ट नंबर में फिर से 5 डाल दिया, ठीक। उसके बाद ऑपरेशन में इस बार हमने मल्टीप्लाई डाल दिया, उसके बाद 3 डाल दिया, तो उसके बाद सॉरी एंटर मार के फिर उसके बाद 3 डाल दिया, उसके बाद फिर एंटर मारा, तो देख सकते हैं दोनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन आ चुका है 15। तो इसी तरह से और भी ऑपरेशंस हम लोग इसमें परफॉर्म कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आप पूरा एकदम कैलकुलेटर की तरह ये वर्क कर रहा है। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं। Thank you.